मणिपुर में हुई हिंसा की घटना को लेकर मध्य प्रदेश में जमकर सियासत हो रही है। कांग्रेस मणिपुर हिंसा को लेकर गांधीवादी तरीके से विरोध कर रही है। राजधानी भोपाल में स्थित मिंटो हॉल में गांधी प्रतिमा के पास विधायक आरिफ मसूद के नेतृत्व में कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने काले कपड़े पहनकर हिंसा का विरोध किया। देखिए इसी पर हमारी खास रिपोर्ट।
मणिपुर में हुई हिंसा की घटना को लेकर देश भर में विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। इसी के बीच राजधानी भोपाल में आरिफ मसूद के नेतृत्व में कांग्रेस कार्यकर्ता गांधी प्रतिमा के पास काले कपड़े पहनकर धरने पर बैठे। कांग्रेस के विरोध प्रदर्शन में पार्टी के कई नेता और महिला कांग्रेस कार्यकर्ता भी प्रदर्शन में शामिल हुए। मणिपुर में शांति बहाल कराने एवं महिलाओं को निर्वस्त्र करके घुमाने वाले अपराधियों को फांसी देने एवं मणिपुर सरकार को बर्खास्त करने की मांग की गई।
देखिए, ये एक बहुत अफसोसनाक पहलू पर हम लोग यहाँ बैठे हैं और ये कोई अच्छी स्थिति नहीं है ना देश के आज़ादी के मतवालों ने ऐसा दिन सोचा होगा और ना हमने कभी ऐसा सोचा था कि हमारी महिलाओं के साथ, माँ बहनों के साथ इस तरह का गंदा व्यवहार भी इस देश में होगा। लेकिन जो नफ़रत भारतीय जनता पार्टी ने बोई है, ये उसी का परिणाम है, जिसको हम लोग अक्सर कहते रहे कि नफ़रत के बीज रोको, मोहब्बत के बीज चलाओ। यही पैगाम राहुल गांधी जी ने भारत जोड़ो में दिया था, क्योंकि ये देश की संस्कृति है कि इस देश को बर्बाद करने से बचाने के लिए हम सबको मोहब्बत करना पड़ेगी। और जो हाल मणिपुर में हुआ है वो शर्मनाक है। और एक के बाद एक वीडियो आ रहा है, एक महिला को सड़कों पे घुमाया जा रहा है। वो पचहत्तरवां वर्ष बड़े शान से मुख्यमंत्री जी, प्रधानमंत्री जी मना रहे हैं। तो उनको याद दिलाना चाहता हूँ कि उसी आज़ादी के पचहत्तरवें वर्ष में एक महिला को निवस्त्र घुमाया जाता है और एक महिला का सर जिस तरह से कत्ल किया जाता है वो शर्मनाक है। मणिपुर सरकार को तत्काल बर्खास्त करना चाहिए और प्रधानमंत्री जी को सदन में सबके साथ और देश से, पूरे भारत देश से माफ़ी मांगना चाहिए।
कांग्रेस के प्रदर्शन में बड़ी संख्या में महिला नेत्रियाँ एवं कार्यकर्ता मौजूद रहीं, जिन्होंने घटना को लेकर अपनी नाराजगी जाहिर की। Bureau report, MP news, Bhopal.